आज की इस Video में हम बात करेंगे Flipkart big billion day sale के बारे में। हम सभी जानते हैं 23 सितंबर से 30 सितंबर तक Flipkart की big billion day sale live होने वाली है।
Because Flipkart Big Billion Days are back!
ये Flipkart की सबसे बड़ी सेल होती है। इस big billion day sale में कस्टमर को सभी प्रोडक्ट्स पर डिस्काउंट मिलता है और ऐसी ही सेल में सेलर को भी अच्छी खासी सेल देखने के लिए मिल जाती है। तो मैं इस Video में आपको पांच ऐसी चीजें बताने वाला हूं जिनसे आप अपनी सेल हाईएस्ट लेवल पर ले जा सकते हो इस आठ दिन की Flipkart big billion day sale में। नंबर वन, प्रॉपर कैटलॉगिंग। जी हाँ, हम में से बहुत सारे सेलर ये गलती करते हैं कि अपना कैटलॉग अच्छी तरह से लिस्ट नहीं करते और इंतजार करते हैं बैठकर ज़्यादा ऑर्डर्स आने का। अगर आपने कैटलॉग सही तरीके से लिस्ट नहीं किया तो आपके ऑर्डर्स ना ही एड रन करने से आएंगे और ना ही किसी ऑफर या सेल में पार्टिसिपेट करने से। इसलिए सबसे पहले अपना कैटलॉग चेक कीजिए कि आपके कैटलॉग में कोई कमी तो नहीं है। professional कैटलॉग बनाने के लिए कुछ बातें ध्यान रखनी है आपको, जैसे कि इमेजेस। आपको सबसे ज़्यादा इमेजेस पर ध्यान देना चाहिए। जितनी अच्छी इमेजेस होंगी उतने ही ज़्यादा चांसेस होंगे ऑर्डर्स आने के। इसलिए आपको थोड़ा ध्यान देना चाहिए और इन्वेस्ट करना चाहिए फोटोशूट में, अगर आप बजट है तो, क्योंकि वही वाली बात आ जाती है, जो दिखेगा वही बिकेगा। नंबर टू, प्राइस रिकमेंडेशन। ज़्यादातर सेलर ये गलती करते हैं कि प्राइस रिकमेंडेशन को रिजेक्ट कर देते हैं या ऐसे ही रहने देते हैं, इग्नोर करते हैं उसे। हमें ये नहीं करना चाहिए क्योंकि इसकी वजह से हमारे प्रोडक्ट की विजिबिलिटी बहुत डाउन हो जाती है और प्रोडक्ट ऑलमोस्ट लास्ट पेज पर चला जाता है। अगर आपको प्राइस रिकमेंडेशन एक्सेप्ट करने के बाद लॉस हो रहा है तो आप प्राइस रिकमेंडेशन एक्सेप्ट करके फिर दोबारा से माई लिस्टिंग टैब में जाके उसी एस के यू I D के प्राइस बढ़ा दीजिए।
क्या बढ़िया था गुरु।
इस चीज़ को हमने खुद एक्सपीरियंस किया है, इससे प्रोडक्ट की विजिबिलिटी डिक्रीज नहीं होती। और अगर आपको प्राइस रिकमेंडेशन एक्सेप्ट करने के बाद भी लॉस नहीं हो रहा तो और भी अच्छी बात है। Number three, take care of best selling S K U I Ds. मतलब कि जो हमारे सबसे ज़्यादा सेल होने वाले प्रोडक्ट हैं उनका स्टॉक हमेशा रखना है, सिर्फ सेल के टाइम पर नहीं बल्कि ऑल the time, क्योंकि इससे प्रोडक्ट की विजिबिलिटी बढ़ती रहती है। स्टॉक मेंटेन रखने से कैसे सेल इंक्रीज होती है वो मैं आपको समझाता हूँ। एग्जाम्पल, एक एजेंट है जिनके पास बहुत सारे कस्टमर हैं, ऑल ओवर इंडिया से आते हैं और वो एजेंट उन कस्टमर को अलग अलग शॉप पर भेजता है। उस एजेंट को बदले में थोड़ा सा कमीशन मिल जाता है। अब सोचिए उन शॉप वालों में से एक शॉप आपकी भी है और उस एजेंट ने कुछ कस्टमर आपकी शॉप पर भी भेजे हैं, लेकिन आपके पास स्टॉक नहीं था, तो उस एजेंट के कस्टमर का एक्सपीरियंस खराब हो गया। अब उस कस्टमर को इतना ट्रस्ट या बिलीव नहीं होगा उस एजेंट के ऊपर। कस्टमर को लगेगा कि ये professional नहीं है, कभी माल होता है इनके पास तो कभी नहीं होता। कस्टमर का टाइम भी खराब हो गया। अब वो कस्टमर नेक्स्ट टाइम दूसरा एजेंट देखेगा, किसी दूसरी मार्केट में जाएगा अच्छे एक्सपीरियंस के लिए। अब आपकी वजह से उस एजेंट का कस्टमर खराब हुआ है, इसलिए वो एजेंट आपके पास कस्टमर नहीं भेजेगा, उसके पास भेजेगा जिस पे प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी होगी। बिल्कुल ऐसे ही ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म करते हैं। Flipkart पर कोई कस्टमर प्रोडक्ट सर्च कर रहा है, अब एक मिनट में हजार कस्टमर ने टी शर्ट सर्च की और आपने स्टॉक डाल रखा है एक या दो, तो Flipkart आपका प्रोडक्ट सर्च में ही नहीं दिखाएगा, क्योंकि आपके पास स्टॉक नहीं है और आपकी वजह से उसके कस्टमर खराब हो जाएंगे। Flipkart कस्टमर उस सेलर के पास भेजेगा जिसके पास प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी होगी, जो सारे कस्टमरों को मैनेज कर सकता है। इसलिए कोशिश कीजिए स्टॉक मेंटेन करने की, एंड सेल के टाइम पे तो ज़रूर स्टॉक अच्छा होना चाहिए, लेकिन वो भी बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट का। कभी ऐसा ना हो कि सबका स्टॉक भर लिया और अब वो सेल नहीं हो रहे। Number four, attractive offer, proper catalogue, price recommendation, best selling SKU ID, इन सबको सही करने के बाद अब कमाने का टाइम है कस्टमर को अपनी तरफ खींचने का, और वो होगा ऑफर एंड प्रमोशन से, जैसे कि big billion day sale आ रही है। Flipkart big billion day sale में से अपनी कैटेगरी, कैटलॉग एंड बजट के अकॉर्डिंगली ऑफर में एनरोल कीजिए। flipkart promotion टैब में जाने के बाद आपको टन्स ऑफ ऑर्डर शो होने लगेंगे। उनमें से ज़्यादातर प्रमोशन यूजुअल बेस होते हैं, मतलब कि जो सेलिंग प्राइस आप ज़्यादा टाइम तक रखते हो वही यूजुअल प्राइस बन जाता है। और भी ऑफर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि एमआरपी डिस्काउंट, बास्केट डिस्काउंट। आप अपने अकॉर्डिंगली एनरोल कर सकते हो। एनरोल कैसे करना है इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हो। Number five, Flipkart algorithm system. Flipkart के एल्गोरिदम सिस्टम को समझिए और उसके अकॉर्डिंगली काम कीजिए। Flipkart का एल्गोरिदम सिस्टम ही है जिस पे आपकी सेल डिपेंड करती है कि कितनी आएगी। जैसे मैंने आपको बताया, proper catalogue, price recommendation, stock availability, offer and promotion, ये सब कंप्लीट होने के बाद Flipkart का एल्गोरिदम सिस्टम आपके प्रोडक्ट को खुद पुश करेगा और उसकी अवेलेबिलिटी बढ़ाएगा। और जाने से पहले वीडियो की लास्ट में एक एक्स्ट्रा बोनस टिप
चल बस, रुलाएगा क्या?
यह है कि आप जो भी प्रोडक्ट सेल कर रहे हो वो एक्चुअली में अच्छा होना चाहिए। जैसे कि आप अपने लिए या अपने किसी खास के लिए अच्छी चीज़ें लेने की सोचते हो, कस्टमर के लिए भी बिल्कुल वैसे ही सोचिए, उतने ही कम प्राइस में जितने कम प्राइस में आप अपने लिए ढूंढते हो। ऐसा करने से आपके प्रोडक्ट पर अच्छी रेटिंग भी आएंगी और वो कस्टमर आपके लॉयल कस्टमर बन जाएंगे। बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में। Wish you all the very best for your future.